जी बहुत बड़ा रिलीफ मैं मरीजानू और मैं इसे में पीजेए नियोपीडी मौझूदा पहला एक तस्वीर था नू दुखा दा कि जिड़ो तो सी काउंटर देख रहे हो उत्ते नवे कार्ड बन रहे ने जदकी टाइम में जद दस बच के पैंती मिनिट आज तो बारा दिन तक सिर्फ आठ तो साड़े नो फॉट रंगला पंजाब जे पनावने हो देपासे सेत बंद पंजाब पहला चाहिए है 96-97% लोग जेड़े ने ओ महला क्रिन के जो ठीक हो के करे बापस चले जांदे ने सरकारी अस्ताना ते बर्डन बहुत कट गया महला क्लिनिक जेड़ा बना होया है ओधी बिल्डिंग बहुत अच्छी बढ़ी होई है ओथे सब तरह निया फसेल्टीस देती हूं यह सरकार बलो दो हकते दो खंग ने बहुत पर्शान कर रहा है तो पहला बाहर प्राइविट द्वाय लंदर है फिर इत्थे आगे लग्ती टाइट फ्री होया है इत्थे हो मैं ठीक हो गया और मैं ठीक है बलकुल चांदार महला क्लीनिक का सफाही है और डॉक्टर ओनदी जड़ी दवाई लिखनी है और क्प्यूटर चैड कर देने जित्थे दवाई लेनी है उत्थे तक क्प्यूटर पहुंच जान दिया टोटल पेपरलेस है मांसाव ने बहुत बढ़िया प्राला कीता बढ़िया काम करेया सरकार ने गरीब बांदा पला कारता पंजाबीच क्या जंदा है बाकी दे कम बाच पहला सेच जरो रही है सो असी जदो सौ चुकी तब पहले ही सड़ा विजने सीगा के पंजाब दे विच हेल्थ टॉप क्लास दा इलाज होवे सो एक मेडिकल हाप दे रूप दे विच असी सोचा है और मैं कोई सान नी कर रहे है तो अटेते मेरा फारज जाए जी है कार्ड लेही नंबर लगदा सी तत आज जड़ी मरीजा दी जड़ी आवक है ओ ज़्यादा है पीजाए विच जड़ी पहला कार्ट सीगी क्योंकि आठ तो ग्यारबे तक उन नवे कार्ड भी बंढ रहे हैं ते नंबर भी लगदा है यानि के जड़े पराने कार्ड ने आज बार दिन बाद स्ट्राइक खत्म है और आप सारा देख रहे हैं अब यह है कि नए कार्ड भी बन रहे हैं पुराने फॉल अफ चल रहे हैं बिल्कुल जी आज से हमने अपनी पूरी सर्विसिस दुबारा से फुल फ्लेश तरीके से शुरू कर दी हैं नए कार्ड भी बन रहे हैं और पीछे हमने जो थोड़ा समय का भी एक पाबंदी करी थी कि आठ से साड़े नौ बैज तक करेंगे अब वो भी हटा दी गई है जैसे पहले रूटीन डेज में चल रहा था वैसे ही ग्यार बैज तक कार्ड बन रहे हैं नए और पुराने हैं यह भी कहा जा रहा है कि जो मरीज है वो भी सहीम रखें क्योंकि एकदम से बारा दिन को वापिस लेने का निर्ने लिया गया है तो जिन लोगों को अपना प्लान करना था आना वह अभी शायद नहीं प्लान कर पाए है हमें उम्मीद है कि आने माले हफ़ते में सोम मंगलवार से पूरी तरह से वही तरीके से शुरू हो जाएगी सर्विस लोगों की तरफ से हम आप से एक बार बात करेंगे जरा एक बर पूछ लेते हैं कहां से आए आप मैं आप मुहमद अपसर्व हैं तो यह बिहार से आए हैं फाइनली खुश है कि कमी कम स्टाइक खतम हुई है इसी तरह से काफी पेशन्ट आपको यहां पर दिखाई देंगे तस्वीरे आप देखत iya मरीज लगातार जो है वो आभी रहे हैं क्योंकि नए कार्ड जो है वह बनने शुरू हो चुक्ए हैं तस्वीरे देख रहा इस रिपोर्ट की हैं और जो कौंटर है नए काड बनने का इधर है वो भी आपको लेकर चलते हैं कि जहां पर नए कार्ड देखे समय में इसलिए क्या रहा हूँ कि एक समय था से 12 दिन पहले जब इस समय तक कार्ड बनने यानि कि साड़े नो तक सिरफ कार्ड बनने जो थे वो बंद हो जाते थे और नए मरीजों के कार्ड तो बनते ही नहीं थे क्योंकि स्ट्राइक थी सिरफ फॉल अप जो ओपिडी थी वो चल रहे है अब खतम हो चुकी है स्ट्राइक और मरीज जो है वो पुरी तरह से पीज़े अपने नॉर्मल प्रोसेस में आ चुकी है ने कार्ड भी बन रहे हैं और तमाम जो पीज़े की सुविदाई हैं वो मरीजों को अब मिलनी अब इस समय जो हो रहे है वो सुवह के साड़े दस चालीस हो चुके हैं और आज से बारा दिन पहले इस समय पर आपको एक काउंटर जो है वो बंद मिलता था उसका कारण मैं आपको बताऊंगा पहले आपको तस्वीर दिखा देते हैं यह आप OPD की तस्वीरे देखते रह यह पहले अब और जिस काउंटर की मैं बात कर रहा हूं कि इस समय पर वो काउंटर बंद होता था उसका रिजन है यहां पर इस काउंटर में नए कारण बनते हैं जो की बारा दिन जब तक हड़ताल रही नए कारण नहीं बनते थे सिरफ फॉल अप कारण यानि कि जो पेश साड़े नो तक यहां पर सिरफ और सिरफ फॉल अप के कारण बनते थे यानि कि जो पेशन्ट पुराने हैं उनके कारण बनते थे यह काउंटर नो बजे साड़े नो बंद हो जाता था लेकिन अब जो स्ट्राइक खत्म हुई है तो कहीं ना कि आप देखें मरीज आ रहे है यहां पर कारण पता कर रहे हैं जानकाली ले रहे हैं तो यह वो काउंटर है जहां पर नए मरीजों का और फॉल अप का कारण बनता है खतम हुई है स्ट्राइक तो कहीं ना कहीं रहात की बात यहां पर आपको नज़र आएगी और पेशन्ट जो है वो भी आपको यहां पर लैप टेस्स उनकी जो रिपोर्ट से उनकी फीस है वो इनकाउंटर्स पर जमा होती है तो तुमाम है और भी लोग यहां पर हैं आप कहां से आई हैं जी सारणपूर से पहले पेशंट है या पहले भी आएके दूसरी बार आएज़ अचा दूसरी बार कार्ड बन गया जब अब कर दो जब आपको पता चला स्ट्राइक खतम होई तो उसके बाद अब पीजे परशाशन भी लगा हुए है कि जो इंतजाम है क्योंकि बार दिन बाद जब स्ट्राइक खतम होती है तो नैचरली कि पूरा प्रशाशन जो है वो अपने तरीके से काम करता है और पीजे प्रशाशन भी यहां नजर आ रहा है मुस्ताइद हालां कि एक और पेशेंट हैं उन्से बात करेंगे जो यहां पर आए हैं कि क्या लगए आपको सस्री काल अजिसर दुसी कितों है श्री मुकसर साफ भाजिकर साफ नहीं कि स्काइब का पता लग गया से भी खतम होना इस पहला है कि पहला एसी कि प्राणे बाट चलता पाला कालव चलता तुंकिना गरीन लगए कि जो तो फ्राइक खतम होन दी यह भी चलो हून सारा सिस्टम सैट् सब्सक्राइब करते हैं कि आपको पता लगया स्ट्राइक होता है पुराने पेशंट हो तुसे हां जी काड़ कुड़ बन की सिर्पाइब कहीं नहीं रहात के बास जरूर है क्योंकि हाला कि पहले जो पीडी चल रही थी उसका भी फरक है और जो ने पेशंट है उनको भी कम से कम ये तो है कि स्ट्राइक धिरी धिरी पता चला क्योंकि ये कल शाम का उस्ट है तो अभी पीजे प्रशाशन की में बात कर रहा था यहां पर डॉक्टर पंकर जरूरा जो है वो आप देख रहे होंगे तस्वीरों में खुद यहां पर ओपेडी में मौजूद हैं ये ओप में कुछ मरीजों को तकलीफ ना हो खामी ना हो तो आप ये काउंटर आप किसलिए देखना है रिसेप्शन है पूछताच है यहां पर पेशन्ट आता है कि कार्ड कब बनेगा या यह तमाम वर्किंग है तो कहीन कहीं एक रहात की बाद जरूर मिले के 12 दिन बाद का खतम होने का शायद के मरीजों को जैसे मनें बात की नहीं पता चला लेकिन जिनको पता है क्योंकि यहां पर नॉर्मली वो है कि फॉल आप पेशन्ट बहुत मात्रा में आते हैं और मैं आपको एक डाटा कर दूँ चंडिगड पीजए में रोजाना जो नॉर्मल ओपीड प्रेटर है वो देखते हैं लेकिन इन 12 दिनों में बदला क्या इन 12 दिनों 건 यह बदला कि जो एमरजन्सी है वो चलती रही लेकिन जो नए कार्ड हैं वो नहीं बने जो पेशन्ट पीजएई से पुराने थे यहनिके जिनका सिर्फ फॉलॉप कार्ड होना था उनका आठ से साड़े नो तक कार्ड बनता था अब स्ट्राइक खत्म हुई है ऑपरेशन भी जो है कहीं के टले क्योंकि डॉक्टर नहीं पहुंच पाते थे वो अब शुरू हुई है तो अगर आपको दस्वीरे दिखाऊंगे मरीजों की अब तादा जो है वो अब बढ़ने लगी है अब देखे दरादर इस गेट पे आपको मरीजों की जो आवक है वो नजर आ रही होगी ये मरीजों के जो अब आने शुरू आपको लग रहा होगा क्योंकि जिस जिसको पता चला है कि स्ट्राइक खत्म हो गई है या जहां पता चला तो अब वो पीजी आई न्यू ओपीडी ज आज बारा दिन बाद जो तेरे में दिन के तस्वीर है वो बिलकुल अलग है। इसके लिए मैं धन्वाद करता हूँ अपने सभी रेजिडेंट्स का, सभी लोगों का जिन्हों ने वापिस अपनी सर्विसिस जॉइन कर ली है और पब्लिक का भी जिन्हों ने इतने दिनों में संयम रखा और हमारी अपील उनसे बार बार थी और उनको उन्होंने और आज हम खुश है कि हमारी सर्विसिस वापिस स्टार्ट होगे एक जो हम मरीजों से भी किमर बात की कि जो जब स्ट्राइक थी तो जब वो डेट हैं वो अपडेट आगे बढ़ने शुरू हो गई है दो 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 तिन महिने बाद वो इशु पीजे के सामने आ रहा है देखे हमने सिरफ अन दिनों में जिन मरीजों का नई उनलाइन पर आगे का मिलेगा लेकिन वो फिजिकल किसी भी दिन आके करवा सकते हैं को कि दो नई मोड हमारे चलते रहते हैं एक चीज़ मैंने देखी हैं कि जो बिहार, बंगाल, त्रिप्रो तक के मरीज यहां पर हैं और पीजी आई में अगर डेटा की बात करो आप सही भी कर सकते हैं मुझे कि दस से बारा जार मरीज रोजाना देखे जाते हैं अब जो आपको लग रहा है कि जो बारा दिन का बैक लोग है यह कलीर होने में और रशाने वाले दिनों में पढेगा है तो यह बहुत जिनकी बीमारीं हुआ इलाच जाता है तो वो लोड वैसा ही रहने वाला है और ये दीरे दीरे नॉर्मल हो जाएगा शायद एक, देर दो हकते में ये वापिस हम उसी जगापे आ जाएंगे average वैसा ही रहने वाला है